Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे सूजी और आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये नाश्ता बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाता है और इसमें तेल भी बहुत कम लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज का हम टेस्टी नाश्ता। मैंने यहाँ पे लिए एक कटोरी सूजी और एक कटोरी लिया है मैंने यहाँ पे दही। अब हम सबसे पहले एक बर्तन के अंदर सूजी डालेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे दही। दही हमें ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। अब हमें इस दही को सूजी के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। दही और सूजी से मैंने यहाँ पे एक बैटर तैयार कर लिया है। अब इस बैटर को हम आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे। अब हम यहाँ पे स्टफिंग के लिए आलू की चटनी बनाएँगे। चटनी के लिए मैंने यहाँ पे लिए मूंगफली, थोड़े से लिए मैंने मटर के दाने, एक लिया मैंने बारीक कटा हुआ प्याज, एक लिए मैंने यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, तीन आलू लिए हैं जिनको मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है। अब हम एक पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल गर्म करने के लिए रखेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है, इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी राई। राई यहाँ पे अच्छे से चटक चुकी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे मूंगफली के दाने और इन मूंगफली के दानों को हम हल्का सा सेक लेंगे। अब हम डालेंगे कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च डालेंगे। प्याज और हरी मिर्च को हल्का कलर चेंज होने तक पकाएँगे। अब हम इसके अंदर डाल देंगे मटर के दाने। अब हम इन मटर के दानों को भी पका लेंगे। अब हम इसके अंदर मसाला ऐड करेंगे। थोड़ी सी डाल रही हूँ यहाँ पे मैं हल्दी, आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च, आधा चम्मच डालेंगे नमक और इन मसालों को भी हम अच्छी तरीके से मिला देंगे। और अब हम डालेंगे इसके अंदर बॉईल किए हुए आलू और आलू को इस मसाले के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए चलाएँगे। आप चाहो तो इस चटनी के अंदर थोड़ा सा खट्टेपन के लिए टमाटर या फिर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसके अंदर हरा धनिया डालूँगी और हरा धनिया को अच्छी तरीके से इस चटनी के अंदर हम मिला देंगे। आलू की चटनी बनके तैयार है। इसको मैं एक प्लेट के अंदर ठंडा कर लूँगी। हमारा बैटर भी तैयार है। इसके अंदर हम डालेंगे इनो और इनो को अच्छी तरीके से इस बैटर के अंदर मिक्स कर देंगे।
हमें बैटर को ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है और ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। बैटर अब तैयार हो चुका है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं नाश्ता। मैंने यहाँ पे एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है, इसके अंदर मैं थोड़ा सा घी लगाऊँगी। अब इसके अंदर हम चम्मच से थोड़ा थोड़ा करके बैटर डालेंगे और इस बैटर को अच्छी तरीके से हम फैला देंगे। बैटर को हमें ज़्यादा पतला नहीं फैलाना है, इसको थोड़ा मोटा ही रखना है। अब इसके ऊपर हम रखेंगे आलू की टिक्की, यानी कि जो हमने चटनी बनाई थी उसकी हम टिक्की बना के इसके ऊपर रख देंगे और इस टिक्की को हल्के हाथ से प्रेस करते हुए फैला देंगे इसके ऊपर। अब हम इसके ऊपर भी बैटर डाल देंगे थोड़ा सा। बैटर की लेयर हमें ज़्यादा थिक नहीं रखनी है, बस हमें इस आलू की टिक्की को अच्छे से कवर कर देना है बैटर से और हमें इसे दो मिनट के लिए धीमी आंच पे ही सेकना है। ये एक साइड से सेक चुका है, इसे हम दूसरी साइड पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हमें धीमी आंच पर ही इसको सेक लेना है और थोड़ा सा इसके ऊपर घी लगा देंगे। हमारा सूजी और आलू का नाश्ता दोनों साइड से अच्छी तरीके से सिक चुका है, ये देखिए। अब इसे हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। अब मैं इसे चाकू से दो हिस्से में काट लूँगी। ये देखिए हमारा सूजी और आलू का नाश्ता कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। और इसी तरह से हम बाकी के बचे हुए बैटर से भी नाश्ता बना लेंगे। मैं इस बार तवे के ऊपर बना रही हूँ, जैसे हमने पहले बनाया था सेम उसी तरह से बनाना है तवे के ऊपर भी। आलू और सूजी का बना हुआ ये नाश्ता खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसे आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। इस नाश्ते को बनाने में हमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और ना ही ज़्यादा घी या तेल का यूज़ किया जाता है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें। suji aalu से बने इस नाश्ते को आप टमाटो सॉस के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।